प्रिय विद्यार्थियों, आज की कक्षा अति महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों की है। हमारे प्रकरणों को पूरा पढ़ने के बाद हम ये मूल्यांकन पर आते हैं कि हमने कितना पढ़ा है और कितना हमें आता है और परीक्षा के लिए हम क्या तैयार हैं या नहीं हैं। इन सारे सवालों के जवाब आपका ये MCQ देने वाला है। और देखिए कैसे आप सबकी कई दिनों से बहुत ज़्यादा यही मांग रही है कि आप MCQ प्रारंभ कीजिए। और देखिए MCQ मल्टी चॉइस क्वेश्चन, और परीक्षा में तो ऐसे ही आने वाले हैं, इसी प्रकार के सवाल परीक्षा में आएंगे और उन्हीं का एक नमूने के तौर पर इसे मॉक टेस्ट कह दीजिए या MCQ कह दीजिए या अपना खुद का मूल्यांकन परखने की एक परीक्षा कह दीजिए या एक पूर्व CUET कह दीजिए। और ये श्रृंखला भी अनवरत चलती रहेगी, जब तक परीक्षा होगी तब तक चलती रहेगी। हम इसमें प्रत्येक प्रकरण को स्पर्श करते हुए हर एक क्षेत्र तक गुजरेंगे। कि कोशिश रहेगी इसमें जितने भी, चाहे वो सैकड़ों में हो चाहे हजारों की संख्या में हो, कितने भी सवाल जितने आ सकते हैं, हम रोज टुकड़ों में थोड़े थोड़े सवाल ला करके उस प्रकरण को इतना सुदृढ़ कर लेंगे कि परीक्षा में निश्चित रूप से इसमें हूबहू आपको सवाल मिल जाएंगे। या फिर आपने जो पढ़ा है उसका मूल्यांकन होगा, उसकी पुनरावृत्ति होगी और वो परिपुष्ट हो जाएगा। तो आपको ये कक्षा जरूर देखनी चाहिए और अंत तक देखनी चाहिए और देखना इसमें किस प्रकार के सवाल हम लेकर आए हैं जो हर प्रकरण को दोबारा से पुनः तैयार कर रहा है, और हम उसी बातों की चर्चा करेंगे। और देखिए नंबर एक, पहला ही देखिए, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द वर्ण क्रम में सबसे अंत में आएगा। यह कहने की आवश्यकता नहीं है कि हम पढ़ चुके हैं वर्ण क्रम और आपने नहीं पढ़ा है, कक्षा नहीं देखी है, तो आप उस कक्षा को देख लें, फिर आपके और भी समझ में आ जाएगा। यदि ये आपके समझ में नहीं आता है तो फिर भी हमारी इसके दौरान एक कोशिश है कि आपको दोबारा से उसका रिवीजन कराया जाए, कैसे इसकी पुनरावृत्ति कराई जाए और किस प्रकार से आपको दोबारा से इन चीज़ों की परख और इनके बारे में सामान्य जानकारी दी जाए। देखो, ऐसा सवाल परीक्षा में आने की पूरी संभावना है और कई परीक्षाओं में ऐसा पूछा भी गया है। सवाल सीधा सा है कि शब्दकोश का जो वर्ण क्रम होता है उस वर्ण क्रम के अनुसार कौन सा सबसे अंत में आएगा, सब के अंत में कौन सा आएगा। और इससे ऐसे सवाल अगर परीक्षा में आ जाएं तो आपको कैसे करना है ये तरीका देख लीजिए। आपके पास शब्द हैं कमल, कंचन, कांच और क्रम, चार शब्द हैं। अब इन्हीं का देखिए विस्तार लिखते हैं हम यहां पर आराम से, जल्दबाजी नहीं है, जल्दबाजी में गलत हो सकता है। आराम से देखें कैसे वर्ण विश्लेषण करें इसका।
कमल का देखते हैं तो देखो क हलंत है और ए है, और फिर मैं हलंत है और फिर ए है, क्योंकि ये पूरे पूरे हैं इसलिए ए स्वर तो आएगा ही आएगा। और फिर ल है और ये भी पूरा है इसलिए ए लिख दिया है। कहने का तात्पर्य हमारा यह है, कमल का अगर वर्णों में विभाजित करें, प्रत्येक वर्ण में छोटी से छोटी इकाई में, तो इस प्रकार से वर्णों में हम करेंगे क हलंत और फिर ए, इस प्रकार से। देखने में लग रहा था कोई मात्रा कोई स्वर आदि नहीं है, लेकिन इस प्रकार से विस्तार होगा। अब आ जाइए कंचन, और देखिए क और ये अनुस्वार है, च और ये भी पूरा है इसलिए ए लिख दिया, न और ये भी पूरा है इसलिए ए लिख दिया। यहां तक समझ में आ रही होगी आपको। कंचन को इस प्रकार से हम लिखेंगे। आगे कांच, और इसको भी देखिए क हलंत और फिर आगे क्या है, अनुनासिक है, अनुनासिक इस प्रकार से आप लगा सकते हैं। कांच, आ की मात्रा थी इसलिए इसी में आ गई, और च हलंत और ए, इस प्रकार से आप कर लेंगे। क्रिम, और देखिए क तो आधा है इसलिए इसको पूरा करेंगे नहीं, ए नहीं लाएंगे। और क्रम देखिए र ए बोल रहा है, इसके बाद में तो ए आएगा, और मैं ये हलंत क्योंकि ये पूरा है इसलिए ए भी लिख दिया। क्रम, और देखिए क्रम किस प्रकार से क्रम बोलते हैं इसको, क आधा है र पूरा है, तो र पूरा है तो ए का हम आगम ले आते हैं। ये इनका विश्लेषण हो गया। अभी तक हमें ये नहीं पता क्या पूछा गया है, लेकिन हम जिस पद्धति से जिस तरीके से हम चल रहे हैं उसमें से कुछ भी पूछेगा सारे के जवाब इसमें आ जाएंगे। इसमें हो सकता है कि एक दो मिनट का समय लग जाए, एक दो सवाल आएंगे आएंगे तो, तो आप उनको इस प्रकार से करके देखें। अब देखिए वर्ण क्रम हम निर्धारण करते हैं तो देखिए पहले में देखते हैं, पहले में सभी में समान है, तो यहाँ हम हमारा जो वर्ण क्रम है वो निर्धारण नहीं हो रहा है, तो हम आगे वाले वर्ण पर जाएंगे, आगे वाले वर्ण से हम निर्धारण करेंगे। और देखिए ए, ये ए अनुस्वार वाला और अनुनासिक और फिर र, हम इनमें बात करें र तो खैर व्यंजन है तो बहुत स्वरमाला के बाद आएगा तो ये तो आएगा नहीं, और ए भी बाद में आता है क्योंकि हमने पढ़ा है कि पहले ये अनुस्वार और अनुनासिक आएंगे तो ये दोनों में है। इन दोनों में भी हम क्या देखते हैं कि पहले ये आता है, यही तो बताया था हमें कि पहला तो यह है ए आ स्वरमाला इस प्रकार से होती है, ई ई, ये सब हम बता चुके हैं। लेकिन इससे भी पहले अनुस्वार और अनुनासिक चंद्र बिंदु वाला और फिर विसर्ग वाला भी अगर है तो उसके बाद में यह आपका प्रारंभ होगा। ये सभी के साथ लगेंगे। ऐसे किसी की भी वर्णमाला है तो उसके साथ में ये लगेंगे, पहले प्रारंभ में ये लग जाएंगे, यानी कि ये चिन्ह लग जाएंगे ये ये, और उसके बाद प्रारंभ होगा। ऐसे जैसे क वाली पंक्ति की बात करें तो क ख ग ऐसे, इनमें भी पहले की बात करें तो हम क्या करेंगे, तो किस प्रकार से देखो, इसमें भी हम क्या करेंगे, क अनुस्वार वाला, फिर ये चंद्र बिंदु वाला और फिर विसर्ग वाला अगर है तो, और उसके बाद आएगा ये। ये हम पढ़ चुके हैं पहले पहले वाली कक्षा में। तो इस प्रकार से हमें क्या मिला, सबसे पहला नंबर इसी का मिल गया, एक नंबर किसको मिल गया, कंचन को। अब इसको मिल गया तो इसको आप एक नंबर ऐसे रफ में लिख दें, ये रफ कार्य है। और अब इसमें और देखना ही नहीं है क्योंकि इसके सारे निर्धारण हो गए हैं, इसका तो निर्धारण हो गया है, तो आप इसको इस प्रकार से काट दें, ये रफ का कार्य है। अब देखिए दूसरे नंबर पर आ जाइए। दूसरे नंबर पर हम देखते हैं कि यह आता है, अनुस्वार के बाद में अनुनासिक आता है, तो दो नंबर हमने दे दिया इसको और इसे भी हटा दो। तीन नंबर की बात करें तो ए आएगा, बिल्कुल आएगा, ये लीजिए तीन नंबर इसका हो गया, ये भी चला गया। चार नंबर फिर अपने आप ही शेष एक ही रह गया है, चार नंबर इसका है। कितना सरल है। अब आपसे कितना भी पूछें, आपसे पूछें कि निम्नलिखित शब्दों में सबसे पहले कौन सा आएगा, तो देखो एक नंबर किसका है, कंचन, तो एक नंबर कंचन आएगा सबसे पहले। यही पूछे, ये नहीं पूछ कर जैसे सवाल में है कि सबसे अंत में कौन सा आएगा, तो ये आएगा क्रम, क्रम आएगा। क्यों? क्योंकि चार नंबर दिए हुए हैं इसको, सबके लास्ट में यही आ रहा है और इस प्रश्नानुसार इसका उत्तर हो जाएगा ये। लेकिन इसी से एक ही नहीं, चार हम हल कर रहे हैं। तो कहने को तो एक सवाल है, एक प्रश्न है, लेकिन इसके माध्यम से देखो इतनी बातों को हम सीख रहे हैं, पूरे प्रकरण को हम दोबारा से तैयार कर रहे हैं, इसलिए ज्यादा महत्वपूर्ण है ये। और फिर भी अगर ये चीज कम समझ में आ रही है तो आपको उस प्रकरण में जाना होगा, उस प्रकरण में जाना होगा और उसको दोबारा से कक्षा को देखना होगा, फिर आपके समझ में आ जाएगा। और देखो नंबर दो, दूसरे नंबर पर है सवाल, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा गंगा का पर्यायवाची होगा? निश्चित रूप से पर्यायवाची प्रकरण से ये लिया गया है और आपसे पूछा है गंगा का पर्यायवाची कौन सा है, इसका मतलब है पर्यायवाची आपको याद होने चाहिए। और देखिए कैसे, नदी, यमुना, सुरसरी, कामधेनु। अब इसमें देखो चार विकल्प हैं और हमारा उत्तर एक होगा कि गंगा का पूछा है तो आपका उत्तर हो जाएगा क्या, सुरसरी।
आपका एक उत्तर होगा सी, सुरसरी। क्यों होगा? क्योंकि नदी तो ये कई रहा, गंगा तो एक नदी है, ये इसकी संज्ञा है, तो गंगा नहीं, नदी नहीं आएगा, किसी प्रकार से नहीं आएगा। यमुना नहीं आएगा, ये पृथक से नदी है। कामधेनु गाय का पर्यायवाची है, ये नहीं आएगा, सुरसरी आ जाएगा। इसका मतलब है गंगा का एक पर्यायवाची क्या है? सुरसरी भी है। तो गंगा महत्वपूर्ण है। गंगा के और कौन कौन से पर्यायवाची हैं, उनकी रिवीजन, उनका पुनरावृत्ति आपको कर लेनी है, पुनः अभ्यास कर लेना है। तो इस प्रकार से यह सीधा सवाल था। ऐसा भी परीक्षा में पूछ सकते हैं कोई भी शब्द देख करके कि इसका पर्यायवाची कौन सा है या कौन सा नहीं है। कई बार ये भी पूछ लेते हैं कि तीन तो होंगे, एक नहीं होगा, तो आपको वो प्रश्न अनुसार उत्तर देना होता है। ये कहने की आवश्यकता नहीं है, ये पर्यायवाची प्रकरण से आया है। और देखिए आगे, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध होगा? शुद्ध शब्द का चयन करना है। एक शब्द शुद्ध है, कौन सा है? देखो, पड़ोसी नहीं, निरावलम नहीं, त्योहार बिल्कुल शुद्ध है, कैलाश नहीं। यानी कि हमारा उत्तर क्या आएगा? सी, त्योहार सही है, बाकी के अशुद्ध है। अब कैसे अशुद्ध है ये और देख लेते हैं। इनका फिर शुद्ध रूप क्या होगा? पड़ोसी देखिए, पड़ोसी, ये लीजिए, ये पड़ोसी शुद्ध है। निरावलंब, रा नहीं होता, रही होगा, क्योंकि निरुपसर्ग है, निर निर्वलंब, ये लीजिए, निर्धन अवलंब से बना है, अवलंब से नहीं बना, ऐसे बना है, और ए है ना, इस र को पूरा कर देता है, इसलिए आ नहीं आएगा। अच्छा, त्योहार सही है, कैलाश, कैलाश इस प्रकार से लिखा जाएगा। ये व्याकरण की दृष्टि से मैं बता रहा हूं, ये होने चाहिए थे और ये नहीं है, इसलिए ये गलत है, और ये हमें शुद्ध लगा, कौन सा? त्योहार। तो देखो चार शब्द हम आपके तैयार हो गए हैं कि इनमें से तो पूछेगा ना तो आपके पूरी तरह तैयार हो जाएंगे। आपको ये पता चल गया कि पड़ोसी ऐसे लिखेंगे, आपको पता चल गया निर्लवमन ऐसे होता है, आपको पता चला कैलाश ऐसे है, त्योहार ऐसे है। तो सब शुद्धि वाला प्रकरण भी आपको तैयार करवा दिया गया, उसे भी आप ध्यान से समझ लें। हम इसी पर, इसी प्रकार की श्रृंखला में अनेक शब्द शुद्धियों को इसी प्रकार ले लेकर के आएंगे और फिर हम इनको पढ़ते रहेंगे। और आगे देखिए, निम्नलिखित किस शब्द में ए उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? बहुत सरल है।
प्रश्न को और उसकी प्रकृति को अच्छी तरह से पहले समझ लेना है। अब ये कह रहा है कि उपसर्ग, अब उपसर्ग का नाम लेते ही हमें समझ आना चाहिए कि वे शब्दांश जो किसी शब्द के पूर्व में जुड़ेंगे यानी पहले जुड़ेंगे और उसके अर्थ या भाव को परिवर्तन कर देंगे। अब कौन सा जुड़ेगा? ए। ए उपसर्ग का प्रयोग कौन से में हुआ है ये देखना है। अब देखो, अनुज नहीं, अनाथ बिल्कुल, अग्रज नहीं, अधिकार नहीं। कौन सा उत्तर आएगा आपका? बी उत्तर आएगा आपका। कैसे आएगा और ये क्यों नहीं है ये और देख लेते हैं थोड़ा सा। देखो अनुज, इसमें अनु धन जय, इससे बना है अनुज। अनाथ बिल्कुल ए धन नाथ से बना है। अग्रज, अग्र और फिर जैसे बना है। अधिकार, ये लीजिए, अधि से बना है, अधि धन कार से बना है। अब पूछा क्या था आपसे, ए उपसर्ग का प्रयोग कहां हुआ है? इसी में तो हुआ है, और तो में हुआ ही नहीं है। लग तो ऐसे रहा था सबके ए है प्रारंभ में कि कोई सा भी हो सकता है, लेकिन नहीं होगा। आपको पृथक करके देखना है। अनुज का मतलब होता है छोटा, जिसका जन्म बाद में हुआ है, छोटा, और अनु यानी छोटा, लघु, और जय यानी जन्म। अब देखो इसमें अनु ही निकालना पड़ेगा, ए निकाल करके नुज से कोई शब्द नहीं बनेगा और फिर ये अर्थ नहीं देगा अनुज। अगर हम ऐसा करने का प्रयास भी करें, क्या अनु नहीं, अनु तो है, हम ऐसा करें ए और नुज, तो बताओ क्या अर्थ देगा? देगा कुछ? नहीं देगा, इसलिए गलत, ये पूरी तरह से गलत। ए इसमें नहीं है। ऐसे ही देखा नाथ, ए नाथ, जिनका कोई स्वामी नहीं हो, कोई मालिक नहीं हो, तो अनाथ बोलते हैं। ए इसमें है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी अधि है। इस प्रकार से हमने इसका पता लगा लिया। तो उपसर्ग का प्रकरण इस प्रकार से आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। और आगे देखिए, ये लीजिए एक और सवाल है, निम्नलिखित में विलोम युग्म है, युग्म है ये विलोम युग्म सही है, यानी युग्म दिया हुआ है एक शब्द और उसका विलोम आगे, और कौन सा सही है? इसका मतलब तीन तो गलत है और एक सही है। आप देखो पहले पढ़ लो, आप आप अपना भी मूल्यांकन करते रहो। रिजु सीधा, सौम्य गम्य, छत विछत, अभिज्ञ अनभिज्ञ। अब कौन सा लग तो ऐसे राजा चारों ही सही है, लेकिन एक ही सही है। विलोम युग में कौन सा सही है? ये सही है, ये गलत, ये गलत और ये भी गलत। अब देखिए इनका शुद्ध क्या होगा ये और देख लेते हैं। रिजु, भाई रिजु का अर्थ क्या होता है? पहली बात तो यह है रिजु का अर्थ ही सीधा होता है। अब इसका विलोम क्या होगा? वक्र होगा। विलोम पूछा है, देखो और हम यही गलती कर देते हैं कि हम इसका अर्थ ही याद रह जाता है और हम देखते हैं सही हो गए तो रिजु टेढ़ा हो गई, ऐसे अर्थ कल्पित कर लेते हैं। नहीं, रिजु सीधा है तो इसका विलोम क्या होना चाहिए? वक्र। और यहाँ तो सीधा लिखा था इसलिए गलत ये युग में। सौम्य का गम्य नहीं, गम्य तो अलग चीज है, गम्य तो जाने से होता है, तो गम्य नहीं होगा। सौम्य का क्या होगा? सौम्य, और सौम्य का इस प्रकार से गम्य ये जो है इसका युग्म गलत कर दिया। सौम्य द्वेष आदि हो जाएगा इसका, ये गम्य नहीं होगा। छत का विच्छत कर दिया, क्या किया देखो, लगता ऐसे रहा जैसे विलोम शब्द हो गया हो, नहीं हुआ। छत और विछत विशेष रूप से टुकड़े, विशेष रूप से क्षति होना, तो विछत गलत। तो ये तो दोनों एक ही समानार्थी अर्थ हो गए, इस प्रकार से नहीं होगा, अछत होगा इसका। विलोम बनाना था तो अछत बनाना था, ए लगा करके। इसने क्या किया, वी लगा दिया, और वी में भी यही अर्थ देगा, ये विशेष अर्थ दे देगा और ये भी अर्थ देगा, इसलिए नहीं। अभिज्ञ और अनभिज्ञ होगा, बिल्कुल अभिज्ञ यानी जानकार, और इसका विलोम देखिए क्या लगाया है, अन, अन करके और फिर वही अभिज्ञ जोड़ा गया है। देखो अभिज्ञ और जोड़ो इसको, ये हलंत वाला है तो इसको न को आगे वाला ये ए पूरा कर देगा, अन और विज्ञ। ये लीजिए, इसका मतलब ये बिल्कुल सही है और यही हमारा उत्तर है। या तो परीक्षा में देखो आप ऐसे करें कि ये मुझे पता है ये बिल्कुल सही है, या फिर ऐसे करें कि ये गलत है, इस इस प्रकार से गलत है, और एक अपने आप शेष बच जाएगा आपके पास, वही आपका उत्तर होगा। कई बार यह होता है कि इन विकल्पों में एक दो हमें नहीं आता है तो छोड़ दीजिए ना, औरों पर विचार कीजिए कि कौन सा हो सकता है कौन सा नहीं हो सकता, उसके आधार पर भी आप उत्तर तक पहुंच सकते हैं। और देखिए द्विज का समानार्थी नहीं है द्विज, और ये महत्वपूर्ण में से आपको बताया गया था द्विज। पहले तो इसका अर्थ जान लो, द्वि यानी दो और जय यानी जन्म, अर्थात जिसका जन्म ही दो बार हुआ उसको द्विज कहते हैं। अब ये कह रहा है समानार्थी द्विज कौन से कौन से हैं और कौन सा नहीं है। चंद्रमा बिल्कुल है, ब्राह्मण बिल्कुल है, पक्षी बिल्कुल है, देव ये नहीं है। और उत्तर क्या पूछा है, नहीं में पूछा है, तो आपका उत्तर यही आएगा। देखो इसको समझो, इसको हमें लगेगा कि द्विज का समानार्थी तो हमने पहला देखा चंद्रमा और उसके चिन्ह चिन्ह लगा दिया, इधर चिन्ह लगा दिया और उसको भर के आ गए तो गलत हो गया। ये पूछा नहीं है, द्विज का अर्थ देने वाला नहीं है तो देव नहीं है। चंद्रमा को भी द्विज कहते हैं क्योंकि चंद्रमा की भी दो कलाएं होती हैं, एक शुक्ल पक्ष और एक कृष्ण पक्ष, इसलिए इसको द्विज कहते हैं। दो बार, एक बार घटते हुए एक बार बढ़ते हुए, इसलिए द्विज कहते हैं। ब्राह्मण को भी कहते हैं, एक बार तो वैसे जन्म लेता है, दोबारा उसका संस्कार करके वो दोबारा से पंडित वगैरह बनता है, तो ब्राह्मण का भी। पक्षी का भी दो बार जन्म हो जाता है, एक बार अंडे के रूप में और एक बार फिर अंडे से बाहर बच्चा निकलता है, पक्षी निकलता है, तो इस प्रकार से द्विज। लेकिन देवता को द्विज नहीं कहते, अमर जरूर कहते हैं, द्विज नहीं कहते हैं। इसलिए ये द्विज का समानार्थी नहीं है तो देव नहीं होगा। थोड़ा जटिल जरूर है लेकिन समझने का फेर है बस। एक बार इसे समझा तो आप आसानी से इसे सरल कर देते और ये बहुत सरल था। और देखिए आगे, श्वेत कमल कहा जाता है। अब कुछ ऐसे शब्द भी याद रखने पड़ेंगे आपको कि किसका हिंदी में शाब्दिक क्या कहते हैं या किस अर्थ में लेते हैं। श्वेत कमल, और देखिए हमें पता है कौन क्या कहते हैं, लेकिन एक बार पूरे विकल्प देखिए, पुंडरिक, इंदिवर, सरोज, पंकज। तो विकल्प देखते ही लगेगा कि पुंडरिक है। क्यों है? क्योंकि पंकज सरोज तो कमल के पर्यायवाची है और इंदिवर ये भी नहीं है। कौन सा है? आपको पता नहीं था कि पुंडरिक यानी श्वेत कमल कहते हैं, लेकिन फिर भी इनका आकलन खारिज करके आप इस विकल्प को कर सकते थे। तो इस प्रकार से इसका उत्तर आएगा एक, पुंडरिक यानी श्वेत कमल। और देखिए आगे, ममत्व में कौन सी संज्ञा है? ध्यान से समझो, ममत्व और कौन सी संज्ञा है? जातिवाचक, भाववाचक, व्यक्तिवाचक, स्त्रीवाचक। बताइए कौन सी है? ममत्व में कौन सी संज्ञा है? उत्तर होगा भाववाचक। जातिवाचक नहीं हो सकती, व्यक्तिवाचक बिल्कुल नहीं हो सकती, और स्त्रीवाचक तो को संज्ञा का प्रकार ही नहीं है। ये तीनों विकल्प गलत है और एक विकल्प सही है, कौन सा? नंबर दो, भाववाचक। ममत्व भाव का बोध कराता है, किसी अमूर्त वस्तु का बोध कराता है, मूर्त नहीं है, और भाववाचक संज्ञा में हम उन्हीं का अध्ययन करते हैं। देखो मूर्त और इसका विलोम होता है, क्या होता है? अमूर्त। अमूर्त। अब देखो मूर्त के अंदर तो आ जाती है आपकी व्यक्तिवाचक, और जातिवाचक, ये दोनों संज्ञाएं इसी में आती है। इनका अलग से भेद और जानते हैं, एक वचन और बहुवचन। और अगर हम अमूर्त की बात करें तो इसमें एक संज्ञा आती है, वो कौन सी? भाववाचक। आप इसके जितने भी शब्द देखोगे ना भाववाचक संज्ञा के, वो सारे अमूर्त हैं। उन्हें महसूस किया जा सकता है, उनका अनुभव किया जा सकता है, उनको देखा नहीं जा सकता, उनका रूप रेख आकार आदि नहीं है, इसलिए अमूर्त में आती है। और ममत्व ऐसा ही शब्द था, एक भाव है ममत्व, इसलिए उत्तर आएगा भाववाचक संज्ञा। और आगे देखिए, संप्रदान कारक का विभक्ति चिन्ह है। कारक आठ है और आठ के नाम आपको याद हैं और आठ के प्रत्येक के कारक चिन्ह है, विभक्ति है, उनको भी याद रखना है। अब देखो संप्रदान का कौन सा है? का, ने, पर, को। बताइए कौन सा है? का है, ने है, पर है या को है? तो आपका उत्तर होना चाहिए डी, को। ये नहीं है, ये नहीं है और ये भी नहीं है। कौन सा उत्तर आएगा? डी, को। संप्रदान को या के लिए, दोनों दोनों चिन्ह है इसके लिए, के लिए, के लिए। अब देखो को किसका है? नहीं, का किसका है? संबंध का है। किसका है? का, के, की, संबंध कारक। ने किसका है? कर्ता का, कर्ता। पर किसका है? अधिकरण का। ये एक बार याद कर लेना, अधिकरण, अधिकरण। इसलिए पूछा क्या था? संप्रदान। तो संप्रदान के चिन्ह होते हैं को और के लिए, ये दोनों होते हैं। विकल्प में क्या था? को, तो यही उत्तर आ गया आपका को। ऐसे हम आगे वाली कक्षा में इस प्रकार से जो सीरीज चलेगी ना, उसमें जैसे दूसरे का पूछेंगे, फिर और किसी का पूछेंगे, ऐसे करते करते हमारे पूरी तरह से ये तैयार हो जाएंगे। और देखो आगे, ये लीजिए, निम्नलिखित कौन सा युग्म संघर्षी व्यंजनों का है? बिल्कुल वर्ण विश्लेषण में हम संघर्षी का अध्ययन करेंगे और कर चुके हैं। कौन सा युग्म संघर्षी व्यंजनों का है? ध्यान से पढ़ लिया, समझ लिया। संघर्षी, यह वह र श श श है छ त्रय ज्ञ, कौन सा आएगा? संघर्षी। तो हमें पता है संघर्षी का कौन सा आएगा? सी उत्तर आएगा। तीन तो स है, एक है, संघर्षी कहलाते हैं। इनको उष्ण भी कहते हैं, उष्ण या उष्म, उष्म भी कहते हैं। क्या कहते हैं? उष्म व्यंजन, उष्म व्यंजन।
एक ही बात है, ऊष्मा नहीं लिखकर संघर्षी लिख दिया तो क्या आएगा? स, श श। इस प्रकार से ये है। ये किसके हैं? संघर्षी व्यंजनों के उदाहरण हैं। अब देखो, यह वह अंतस्थ है, पता है हमें। र लुंठित है, र को तीन बार जीभ पलटा खाती है इसलिए र लो। छ त्र ज्ञ, ये हमें संयुक्ताक्षर है, ये हम पढ़ चुके हैं। तो उत्तर क्या आएगा? सी। ज्यादा समझने की बात नहीं है, बस एक बार इनको याद रख लें आप बस। अब देखिए, निम्नलिखित कौन सा युग्म अल्पप्राण का है? अल्पप्राण और महाप्राण दो विभाजन है। तो क्या पूछा है? अल्पप्राण का है। अल्पप्राण में आपको पता होना चाहिए कि अगर कौन सा वर्ग, एक कोई सा भी वर्ग है पांच वर्णों का, तो कौन कौन से क्रमांक वाले अल्पप्राण है, कौन कौन से वाले महाप्राण है, ये पता होना चाहिए। तो अल्पप्राण पूछा है, देखो अल्पप्राण कौन से? क ख च ज ठ थ ब और भ। विचार करेंगे तो हमारा उत्तर एक आएगा और वो आएगा बी। क्यों आएगा ये देखिए, इसी वर्ग को हम लिखते हैं तो देखो क्या लिखेंगे, च छ ज झ और अण। ये पांच का वर्ग हो गया, एक दो तीन चार पांच। अब देखो इसमें क्या है, ये नंबर एक, ये दो तीन चार और पांच, ये इनके क्रमांक है कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच, निश्चित है ये इनके यही क्रम रहेंगे। अल्पप्राण में क्या होता है, पहला और तीसरा, ये अल्पप्राण है, और ये क्या है, ये दोनों महाप्राण है। हालांकि ये है, ये भी अल्पप्राण में आएगा, लेकिन इतना याद रखें महाप्राण में दो आएंगे, और दो कौन कौन से, महाप्राण में दो नंबर और चार नंबर, ये महाप्राण है। क्यों है ये भी आपको बताया गया था, इसी का बड़ा रूप है। देखो अगर अंग्रेजी से याद रखना चाहो तो देखो च के लिए हम लिखते हैं सी एच, और यदि छह लिखना हो तो सी डबल एच लिखते हैं, जय लिखना हो तो जे, और ये झ लिखना हो तो जे एच। बोलो लिखते हैं नहीं लिखते? इसका मतलब है ये तो महाप्राण आ रहे हैं, ये दोनों क्या है, महाप्राण है। पूछा क्या था, अल्पप्राण, और अल्पप्राण में देखो विकल्प में च और जय है, च और जय, और ये च और जय, ये अल्पप्राण है। इनको बोलने में कम समय लगता है, इसलिए अल्पप्राण कहते हैं इनको, अल्पप्राण। तो इस प्रकार से आप इस चीज को समझें।
और देखिए, निम्नलिखित में से किसमें एक प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है? ये तीन बातें महत्वपूर्ण हैं, तो इनको हम रेखांकित कर लेते हैं। कौन कौन सी? प्रत्यय, इक और नहीं। अब तीनों को याद रख करके विकल्पों में जाना है, ऐसे नहीं कि एक दो बातें याद रख ली, ये भूल गए, ये भूल गए तो सारा ही खेल बिगड़ गया। याद रखनी है कि एक प्रत्यय का और प्रत्यय का और नहीं हुआ है, इसका मतलब तीन में तो हुआ है, एक में नहीं हुआ है। देखो न्यायिक, वैज्ञानिक, खंडित, सैनिक, कौन से में नहीं हुआ है? तो तीन में तो हुआ हो रहा है, इसमें नहीं हुआ, खंडित में नहीं हुआ। उत्तर ये आएगा, क्यों आएगा ये और देख लो, इसको विस्तार से थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए न्यायिक, तो न्याय और इक प्रत्यय लगा है इसके। वैज्ञानिक, विज्ञान से बना है, विज्ञान और इक प्रत्यय लगा है। खंडित, अब देखो खंड, इत है तो इत लगा है, ई छोटा है तो इत प्रत्यय लगा है। और सैनिक में सेना मूल शब्द है और इक प्रत्यय है। पूछा क्या था? इक प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है। देखो इसमें हुआ, इसमें हुआ, इसमें भी और इसमें नहीं हुआ, और यही उत्तर आ गया आपका, क्योंकि इसमें इक प्रत्यय का नहीं इत प्रत्यय का प्रयोग हो गया। ये सावधानी से देखने पर ही पता चलेगा। एक बार तो लगेगा ई की मात्रा को देखते सब में लगी हुई है, कौन सा आएगा, और आप गलती कर सकते हो इसमें। तो देखो इन सब में इक प्रत्यय है, लेकिन इसमें इत है, थोड़ा ही अंतर है बोलने में इक और इत में, लेकिन अंतर तो है, तो इसलिए उत्तर क्या आएगा? सी आपका सही उत्तर होगा। और ये लीजिए, इतना ही है। आज हम कम लेकर आए हैं, थोड़े से संख्या इनकी और बढ़ाएंगे और और अच्छे सवाल जो आ सकते हैं परीक्षा में, अति महत्वपूर्ण। हमारी कोशिश है कि आपके जो पाठ्यक्रम में कहाँ से लगाया गया है, पाठ्यक्रम में क्या चीज़ अधिक आ सकती है और किस प्रकार के सवाल पूछे जा सकते हैं, इस प्रकार की एक श्रृंखला हम शुरू करने जा रहे हैं। आज उसका शुभारंभ था, आगे अनवरत चलती रहेगी। तो इसमें देखो आपका जो पाठ्यक्रम था उसको पुनरावृत्ति करने का अवसर मिल गया, खुद को मूल्यांकन करने का अवसर मिल गया और परीक्षा से पहले एक बार आप अपना खुद का आकलन भी इसके माध्यम से कर सकते हैं। आज के लिए इतनी, आगे की क्लास लेकर के फिर आएंगे। धन्यवाद।